Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे building temples, mosques and tanks. इस टॉपिक को पढ़ेंगे, समझेंगे, अच्छे से देखना और समझना। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया? पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से अर्ली मिडिवल पीरियड में टेम्पल्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता था। तो जो टेक्निक थी वो समझी हमने। पिछले दो वीडियो से भी हम यही देख रहे हैं, मतलब कि हमने पहले देखा कि कॉर्बेल्ड ट्रेबियट टेक्निक थी एक आर्चेस वगैरह बनाने की, विंडोज वगैरह जो भी बनाना आपको, डोर बनाना है, विंडो बनाना है, जो बनाना है, ठीक है। उसी में हमने क्या देखा कि फिर बाद में जो टेक्निक्स ट्रू आर्च वाली जो डेवलप हुई उसे हम क्या कहते हैं, आर्क्वेट। तो वो दो टेक्निक देखी। उन दो टेक्निक के बाद में फिर हमने क्या देखा कि टेम्पल कंस्ट्रक्शन जो हुए तो कांदरिया महादेव और राजा राजेश्वरम टेम्पल जो है, तो उनके एग्जाम्पल से हमने समझा कि किस तरह से नॉर्थ और साउथ में अलग अलग स्टाइल थी। शीखरा की अलग स्टाइल थी, ठीक है। टेम्पल कंस्ट्रक्शन का इन जनरल द्रविडियन और नगरम स्टाइल जो था दोनों अलग अलग था। तो हमने वो सब कुछ देख लिया है, ठीक है। तो अभी तक हमने टेक्निकल एंड पे काम करा है, मतलब हमने कंस्ट्रक्शन होता कैसे था वो देखा। अब हम जो देखने वाले तो अब हम फ्रंट एंड पे आने वाले हैं कि किसने क्या किया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, तो ये जो टॉपिक है ये क्या है, building temples, mosque and tanks. अब टैंक्स में आर्मी वाले मत सोच लेना आप क्या हमला करने के लिए उस समय से टैंक बनाने लगे थे, वो वाले टैंक नहीं है। टैंक मतलब क्या, पानी के टैंक। पानी के टैंक क्यों, तो उसके पीछे का कारण मैं समझाऊंगा आपको इसी वीडियो लेक्चर में, ठीक है। तो देखो समझो आराम से, क्या करना है कि आपको ध्यान रखना है पूरा यहाँ पे एक एक चीज जो बताते जा रहा हूं, अपने आप चीजें अपने आप सिंप्लीफाई होती चली जाएगी, फाइन। तो टेम्पल्स और Mosques ये चीजें जो है, अब ये क्या है, these are considered as the place, places of worship, ठीक है। आस्था का केंद्र है, आप पूजा करते हो, आपकी जो श्रद्धा है आप लेके जाते हो वहां पे, हाथ जोड़ते हो भगवान के सामने। तो आप क्या करते हो, आप इन्हें बहुत अच्छी तरह से बनाओगे, मतलब बहुत सुंदर। देखो सिंपल सी चीज है, जब गणेश उत्सव होता है तो हम कॉलोनी में पांडाल बनाते हैं, आप देखते हो बच्चे दिन रात मेहनत करते हैं, ठीक है। आप घर में भी अगर आप पांडाल बनाते हो तो आप पूरा लुपझुप लुपझुप सारी लाइट लगा दोगे, सब कुछ कर दोगे। तो आप क्यों, क्योंकि आपका वो, आपकी आस्था जुड़ी हुई है, आपके इमोशंस जुड़े हुए हैं, ठीक है। आप वहां पे पूजा करोगे। तो एक कारण तो ये होता था जिससे, मतलब एक फैक्टर ये होता था जिस कारण से क्या होता था, बहुत भव्य मंदिर बनाए जाते थे, बहुत भव्य मस्जिद बनाए जाते थे, बड़े बड़े से, खूब पैसा लगाया जाता था उनमें। किसके द्वारा, रूलर्स के द्वारा। और दूसरा एक और कारण था, देखो क्या है दूसरा एक और कारण क्या था, तो they were also meant to demonstrate the power, wealth and devotion of the patron. अब देखो क्या है, पहले एक में आपको इन जनरल में देखो, सोसाइटी तब भी वही थी, आज भी वही है। सोसाइटी में लोग जो हरकतें करते हैं ना, वो आप एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो कि हाँ ये पैटर्न है। आज क्या होता है, किसी के पास पैसा है तो वो अपने पैसे को कैसे दिखाएगा, ऐसा तो नहीं कि पैसे के कपड़े पहन के घूमने लगेगा वो, ठीक है, या फिर अपने पैसे पूरे हाथ में लेके चलेगा। वो अपने पैसे को कैसे दिखाएगा, तो अपना घर बहुत भव्य बनवाएगा, ठीक है। वो क्या करेगा, वो अपने पैसे को दिखाएगा, कार बहुत महंगी रखेगा। वो अपने पैसे को दिखाएगा कि उसके शौक बड़े महंगे रहेंगे, ठीक है।
वो चीज रहती है। वही यहाँ पे भी था कि अब राजा के पास में पैसा है तो पैसे को दिखाएगा कैसे, ना कार थी वहां पे, ठीक है, ना मतलब इस तरह से घर वर कुछ था, ना ऐसा कुछ भी था कि आप आ, ऐसे शौक रखो। तो वो अपने पैसे को कहां से दर्शाता था, अपनी पावर को कैसे दर्शाता था? तो they were also meant to demonstrate, मतलब आप दिखावा कर रहे हो, demonstrate the power, wealth and devotion of the patron. Devotion भी एक चीज है कि मतलब आप क्या है कि आप अगर किसी भगवान को मानते हो तो आप उन भगवान के लिए अपना इतना वेल्थ लगा दे रहे हो, ठीक है। पैट्रॉन मतलब क्या है कि जो राजा है, जो बनवा रहा है, जो सारी चीजें कर रहा है। तो इस कारण से मंदिर वगैरह बनाए जाते थे। और आगे आप अभी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्या कि टेम्पल्स पे अटैक होते थे। तो टेम्पल्स पे अटैक भी इसी कारण से होते थे, क्योंकि टेम्पल्स सिर्फ भग, अब भगवान से किसकी दुश्मनी बताओ जरा दो मिनट के लिए, ठीक है। अब जब हम देखेंगे हमारे यहाँ जब इस्लामिक रूलर्स आते हैं, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट से, जैसे आपने भी पिछले वीडियो में पिछले चैप्टर में देख के आए थे क्या कि बाबर वगैरह जो आए, तो बाबर से पहले भी आपने जो देखा था और चैप्टर में दिल्ली सुल्तान जो आए, तो वो लोग कहां पे आए, वो नॉर्थ वेस्ट से आए, उन्होंने मंदिर वगैरह पे हमले किए। जैसे मोहम्मद गौरी की बात करते हो आप, महमूद ऑफ गजनी की बात करते हो, तो इन लोगों ने मंदिरों पे हमले किए थे। क्यों? क्योंकि ये मंदिर क्या थे, ये हमारे यहाँ के सिर्फ भगवान को नहीं दर्शा रहे थे, ये हमारे यहाँ की पावर वेल्थ को दर्शाते थे। लूटपाट की गई खूब, आगे बताऊंगा मैं आपको इसी वीडियो में, ठीक है। ये पूरी कहानी समझ में आई आपको कि टेम्पल्स और मॉस्क क्यों बनाए जाते थे और उनका सिग्निफिकेंस क्या है। अब आगे देखो क्या, तो अब एग्जाम्पल देखते जरा किसने क्या करवाया। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे हम देखें राजा राजेश्वर टेम्पल, अभी पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया उसका कंस्ट्रक्शन का तरीका बताया कि कैसे इंक्लाइन पाथ बनवा के उसका बड़ा सा शिखर बनाया गया था, ध्यान है। तो अब देखो राजा राजेश्वर टेम्पल जो है, ये राजा राजेश्वर टेम्पल किसने बनाया था? Was built by king Rajendra, Raja Raja Deva, ठीक है, राजा राजा वन। अब जो भी है राजा राजा वाला गाना अगर किसी के मन में गूंजने लगा तो गा लो, लेकिन नाम ध्यान रखना, ठीक है। तो अब क्या है, तो राजा राजा देवा जो है, राजा राजा वन जो है, राजेंद्र वन के पापा जो है, तो इन्होंने क्या किया था, राजा राजेश्वर टेम्पल बनाया, ठीक है। अब देखो क्या है, for the worship of his god Raja Rajeshwaram. Raja Rajeshwaram कौन है? तो शंकर भगवान है। शंकर भगवान की आराधना के लिए उन्होंने मंदिर बनवाया। अब देखो जो उनका नाम रखा मंदिर का, मंदिर में जो भगवान को जिनको जो आ, क्या मान रहे हैं अपने अप, मतलब अपने भगवान मान रहे हैं वो, तो उन्हीं से जुड़ा हुआ उसने अपना नाम भी कर लिया, राजा राजा कर लिया, ठीक है। ये क्या होता है, तो अंडरस्टैंड द नेम गेम, पूरा नेम गेम है। नेम गेम को समझना, नेम गेम क्या है कि एक जैसा नाम रख के वो क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्या हो रहा है कि किसी बच्चे का जन्म कब होता है, कोरोना पेंडेमिक के टाइम पे जो लॉकडाउन रहा तब, तो बच्चे का नाम ऐसा आया न्यूज़पेपर में, देखो मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, तो बच्चे का नाम क्या रख दिया, कोरोना नाम रख दिया किसी किसी ने, ठीक है। अब आप वो कोरोना नाम रख के कुछ ना कुछ मैसेज पहुंचाना चाह रहे हो कि हाँ ये कोरोना वायरस वाले पेंडेमिक के लॉकडाउन में पैदा हुआ था, ठीक है। वो बच्चा जीवन भर फिर माता पिता को बोलेगा कोरोना ही नाम मिला तुम्हें।
तो उस तरह से क्या है कि ये नेम गेम ये है कि राजा अगर मंदिर के जैसा नाम रख रहा है तो वो क्या दिखाना चाह रहा है कि मंदिर के भगवान और मेरे में कुछ सिमिलरिटी है, ठीक है, कुछ सिमिलरिटीज है, हम दोनों क्या एक दूसरे से जुड़े हुए टाइप से हैं, ठीक है। वो मंदिर बनवाता है, मंदिर के भगवान के नाम के हिसाब से अपना नाम रखता है, मंदिर का नाम अपने नाम के हिसाब से रखता है, जो भी करता है, तो उसके थ्रू वो मैसेज पहुंचाना चाहता है लोगों तक, ठीक है। तो Building Temples तो सिर्फ ऐसा नहीं कि हमें यही देखना है टेंपल बन रहे हैं तो कैसे बन रहे हैं, बस वहां पे खड़े होकर आर्किटेक्चर बन जाओ और देखते रहो। उसके पीछे के कारण को समझो आप। तो कारण क्या था, यहाँ पे मंदिर जो बनवाया, तो मंदिर बनवाने के बाद में मंदिर का नाम अपने नाम के साथ जोड़ के क्यों रखा, ताकि वो ये क्लेम कर सके हाँ भगवान और मेरे बीच में तो रिलेशन है, भगवान और मेरे बीच में क्या है, हमारी दोनों की एक तरह से मतलब मुझे भगवान ने ही पहुंचाया है, आप लोग मेरी बात मानो, मैं ही भगवान हूं, इस तरह का मैसेज वो पहुंचाना चाहता है। तो ये पूरा नेम गेम था, ठीक है। The temple was a miniature model of the world ruled by king and his allies. How? अब देखो एक चीज और समझो, तो ये जब टेंपल बनाए जाते थे ना, तो मैं बता रहा हूं कि अपनी पावर दिखाने का एक तरीका होता था। तो टेंपल में क्या होता था, जो मेन डेटी होती थी, जो मेन भगवान होते थे, तो जैसे राजा राजेश्वरम में जो शंकर भगवान थे, तो शंकर भगवान कौन हो गए, राजा राजा देवा, मतलब इस राजा के हिसाब से, ठीक है, इस किंग के हिसाब से, राजा राजा में बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, तो किंग के हिसाब से राजा राजेश्वर मंदिर में जो भगवान है वो, वो खुद किंग है, ठीक है। और उनने क्या कर दिया, और उन्होंने मंदिर के अंदर जो दूसरी डेटीज है तो वो क्या है, अपने मिनिस्टर वगैरह या फिर अपने अंडर के लोगों को बना दिया, ठीक है। तो वो जो मूर्तियां हैं या फिर वैसे जो मंदिर बनवाए गए हैं, तो वो उनके द्वारा जो रूल की, मतलब उनके अंडर में जो रूल कर रहे हैं उन लोगों से क्या किए, वैसे मंदिर बनवा दिए। तो ये जो स्टेटमेंट है ना, the temple was miniature model, miniature model of the world ruled by the king and his allies. तो क्या होता है कि जैसे किंग है तो किंग पावरफुल है, उसके जो अलाइज हैं छोटे हैं, तो वो छोटे अलाइज के मंदिर क्या रहेंगे, छोटे रहेंगे। या फिर क्या रहेगा कि किंग ने जो मंदिर बनवाया है, राजा राजेश्वरम मंदिर, ठीक है, ये जो टेंपल बनवाया है, तो इस टेंपल में क्या रहता है कि मेन डेटी जो रहेगी वो किंग को रिप्रेजेंट करेगी, और जो उसके अलाइज हैं, जो छोटे-छोटे दूसरे राजा है, सामंत हैं, उन लोगों को दूसरी छोटी-छोटी डेटीज जो हैं, छोटे-छोटे देवी, देवी देवता जो हैं, वो रिप्रेजेंट करेंगे। तो इस तरह से क्या होता था कि टेंपल एक तरह से मिनिएचर रहता था, एक छोटा मॉडल रहता था राजा, राजा के एम्पायर, राजा के अलाइज, राजा के दुश्मनों को बताने के लिए, ठीक है। तो टेंपल कुछ नहीं था, टेंपल एक तरह से लोगों के सेंटिमेंट्स हैं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, लोगों के सेंटिमेंट के साथ साथ अपनी पावर को शो करने का एक तरीका है। आ गया ना समझ में? सिंपल सी चीज है उसमें, बस सिंपल सा कंसेप्ट है, आपको ध्यान रहना चाहिए। अब देखो राजा राजा वन के हमारे पास फोटो जो मिली वो ये मिली, ठीक, मतलब ये ऐसा नहीं था, लेकिन एक जो साउथ में चलती है फोटो, तो वो हमने एक आपको इमेज दिखाई है, मतलब एक स्टैचू दिखाया। तो the largest temples were all constructed by kings, the other lesser deities in the temples were gods and goddesses of allies and subordinate of the rulers. वही चीज जो मैंने बताया ना, ये मिनिएचर की जो बात कर रहे हैं हम, तो वो मिनिएचर कि लार्ज, लार्जेस्ट टेम्पल जो होते थे वो राजा के द्वारा, और उसके बाद में जो छोटे लेसर डेटीज जो रहती हैं, जैसे भगवान शंकर है, शंकर के बाद में अगर मान लो गणेश जी वगैरह ये है, तो वो क्या है, वो भगवान शंकर से नीचे है ना, तो दूसरे जो टेम्पल्स रहते थे, other lesser deities in temple were gods and goddesses of allies and subordinates of the ruler, ठीक है। तो अब क्या है कि जो किंग है राजा राजा वन, ठीक है, राजा राजा देव जो है, तो उसके जो दूसरे अलाइज है उनको क्या कर दिया उन्होंने, दूसरे डेटीज की तरह बना दिया, या फिर दूसरे डेटीज के टेम्पल उसके अलाइज बनाएंगे, राजा नहीं बनाएगा, क्यों? क्योंकि उसकी पावर से नीचे हो जाएगा ना। तो ये कंसेप्ट चलता था इस तरह से। तो Building Temples आया समझ में। अब आगे अगर देखते हैं मॉस्क, तो अब मॉस्क वाली कहानी आ गई, बिल्डिंग टेम्पल के बाद में मॉस्क, तो मॉस्क कौन बनवाएंगे? अब दिखती बात है कि अर्ली मिडिवल पीरियड जैसे खत्म होता है, अब जब रूलर्स आ गए, कौन, दिल्ली सुल्तान जब आ गए, तो दिल्ली सुल्तान में अगर हम देखें तो क्या है, अर्ली टर्किश रूलर्स जो थे, ठीक है, अर्ली टर्किश रूलर्स में क्या हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इल्तुतमिश, रजिया, ठीक है, गियासुद्दीन बलबन, ये सब पढ़ा है चैप्टर थ्री में। ये मत सोचना है सिर मत खुजाना कि पता नहीं सर किस किस के नाम ले रहे हैं, ध्यान रखो हमने सब कुछ पढ़ के आए हैं पहले। तो जो अर्ली टर्किश रूलर थे वो जब आए कहां पे, इंडिया में आए, ठीक है, दिल्ली सल्तनत जब स्टार्ट होती है, ठीक है, इंडिया के जो इंडिजीनियस रूलर्स थे जैसे पृथ्वीराज चौहान वगैरह, तोमराज वगैरह जो थे, उनको हराने के बाद में क्या होता है, उनको हराने के बाद में जब वो अपना रूल स्टैब्लिश करते हैं, यहां से जब चीजें फ्लरिश होती है और ज्यादा बढ़ती जाती है, तब क्या होगा, तो तब क्या होगा, मुस्लिम सुल्तान और पादशाह आ गए। पादशाह मतलब क्या है, बादशाह है, ठीक है, एक तरह से मतलब जो रूलर है। तो मुस्लिम सुल्तान और बादशाह जो आए तो उन लोगों का क्या स्टैंड था, आपने देख लिया। हमारे जो रूलर्स थे, हिंदू रूलर्स जो थे, ठीक है, मतलब हमारी कंट्री के जो रूलर्स थे, तो हमारी कंट्री के रूलर्स का तो क्या कंसेप्ट था कि वो अपने आप को भगवान के साथ रिप्लेस करना चाह रहे थे, मतलब वो अपने आप को भगवान बताना चाह रहे थे। अब मुस्लिम सुल्तान ये लोग क्या बोलते थे देखो, तो they did not claim to be the incarnation of God, वो ये नहीं बोल रहे थे कि हम भगवान हैं, but Persian court chroniclers described the sultan as the shadow of God. ये समझो क्या है कि बोल रहे हैं हम भगवान का अवतार नहीं, लेकिन भगवान की परछाई है, मतलब ऐसे नहीं हम ऐसे घूम के आएंगे, डायरेक्ट नहीं बोल रहे, इनडायरेक्टली बोल रहे हैं, ठीक है। तो they did not claim to be the incarnation of God but Persian court chroniclers, ठीक है, chronicles describe the sultan as shadow of God. Shadow of God मतलब क्या कि भगवान की परछाई है। अब ये जो शेडो ऑफ गॉड वाला, टू बी मोर प्रिसाइज अगर एकदम बताऊं किसके लिए यूज किया गया है ना, तो गियासुद्दीन बलबन जो अर्ली टर्किश रूलर थे, तो रजिया सुल्तान के बाद में जो सुल्तान बनता है, तो बलबन अपने आप को यह बोलता था कि वो शेडो है, किसकी, शेडो ऑफ गॉड। कॉम्पिटिटिव्स वाले ध्यान रखना इस चीज को, ठीक। अब जैसे क्या है, तो अलाउद्दीन खिलजी के लिए जैसे यहाँ पे यूज किया गया, मैं एक चीज बताता हूं आपको, क्या अब बोलोगे आपको कैसे पता चला सर कि वो अपने आप को भगवान की परछाई का टैग लेके चलते थे, तो हमें पता चला कहां से, इंस्क्रिप्शन से। इंस्क्रिप्शन क्या होते हैं, तो पत्थर के ऊपर जो लिखा हुआ रहता है, ध्यान आया, अभी कुतुब मीनार पे भी दिखाया था मैंने आगे आपको। तो इंस्क्रिप्शन जो है कहां पे, कुव्वतुल इस्लाम, कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क जो है किसने बनाई थी, चलो फिर से एक बार टेस्ट लेते हैं आपका, आपका होमवर्क है, मैंने आपको आगे वाले वीडियोस में अभी डिस्कस करके दिया था।
कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क जो है किसने बनवाना चालू किया था? ठीक है, ये पहली मॉस्क है इंडिया की, तो किसने बनवाना चालू किया था, कहां पे है, दिल्ली में है, चलो ठीक है, तो आपको नाम बताना है किसने बनवाना चालू किया था। तो ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना, इंस्क्रिप्शन इन कुव्वतुल इस्लाम, वहां से एक जो हमें पत्थर मिलता है उस पर जो हमें राइटिंग्स मिलती है तो उससे हमें पता चलता है that inscription explain that God choose Alauddin Khilji, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ये जो है तो as a king because he had the qualities of Moses and Solomon. अब ये क्या है मोसेस एंड सोलेमोन, इनके बारे में पहले समझा देता हूं। मतलब पहले तो ये समझ लो कि इंस्क्रिप्शन ये बोल रहा है कि भगवान ने अलाउद्दीन खिलजी को चूज किया और हमारा रूलर बनाया है, ठीक है, तो शेडो ऑफ गॉड हो गया एक तरह से कि भगवान ने अलाउद्दीन खिलजी को पहुंचाया है यहाँ पे। ये किसने बोला, तो एक इंस्क्रिप्शन मिलता है हमें, एक पत्थर मिलता है, उस पर ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। भगवान ने क्यों पहुंचाया, because he had the quality of Moses and Solomon. अब मोसेस को आप मूसा, मूसा भी शब्द यूज कर सकते हो, मूसा मोसेस बना, सोलेमोन जो है तो सलमान से ही सोलेमोन बना है। अब ये जो चीज है ना, इस चीज को मैं आपको थोड़ा सा रिलेट कर देता हूं। मोसेस कौन है, तो एक प्रॉफिट की तरह माना जाता है, एक पैगंबर की तरह माना जाता है इस्लाम में। और कुरान में किसी एक प्रॉफिट का नाम आया, अगर कुरान में सबसे ज्यादा किसी प्रॉफिट का नाम आया तो मूसा का आया है। मूसा मतलब मोसेस वही यूज किया गया है, ठीक है। तो कुरान में अगर किसी एक स्पेसिफिक प्रॉफिट का सबसे ज्यादा बार नाम आया है तो कुरान में मूसा का नाम आया है, मोसेस का आया है, जो आपकी बुक में लिखा है कुरान में मूसा नाम से आया है, ठीक है। अब ये क्या है, तो ये एक ऐसे प्रॉफिट थे जो कहां जाते हैं, Pharaoh of Egypt, Pharaoh of Egypt मतलब इजिप्ट के राजा के पास जाते हैं और इजिप्ट के राजा के पास जाने के बाद में वहां जो इजरायलीज थे उनको आजाद करवाते हैं, ठीक है, गुलामी से आजादी दिलवाते हैं। तो मतलब इन्होंने एक महान काम किया था, ऐसा कह सकते हैं। धर्म के हिसाब से कुरान में इन्होंने एक महान काम किया था, पैगंबर थे, ठीक है। अब क्या हो गया, पैगंबर थे मतलब वो भगवान का दर्जा, अल्लाह का दर्जा दे दिया। तो उस सेंस में क्या हो गया कि आप देखते हो अगर इंस्क्रिप्शन जो ये, तो ये इंस्क्रिप्शन क्या बोल रहा है, अलाउद्दीन खिलजी क्या है, भगवान की परछाई है, ठीक है, पैगंबर, पैगंबर की तरह उनके अंदर क्या है, दिमाग है, ये सारी चीजें। फिर जैसे सोलोमन, तो सोलोमन भी क्या है, इस्लाम में एक इंसान है जिन्होंने क्या है, मतलब कुरान में इनका जिक्र होता है जो बहुत ज्यादा क्या थे, बहुत ज्यादा ज्ञानी थे, ठीक है, राजा थे जो बहुत ज्यादा ज्ञानी थे, जिनके पास बहुत ज्यादा दिमाग था, ठीक है। उन्होंने, उनसे एक बार ऐसा होता है कि भगवान सपने में आते और पूछते हैं कि क्या चाहिए तुम्हें, तो वो क्या बोल देते हैं, वो बोल देते हैं कि मुझे विजडम चाहिए, मुझे ज्ञान चाहिए। तो इस तरह से क्या है कि यहां पे बताया गया महान और ज्ञानवान वो गुण है किसके अंदर, महान और ज्ञानवान गुण है अलाउद्दीन खिलजी के लिए। तो इसी कारण से हमें इंस्क्रिप्शन में यह पता चलता है कि भगवान ने क्या किया है। देखो भगवान अल्लाह सारे नाम एक ही होते हैं, तो मैं इंटरचेंजेबली यूज कर रहा हूं, ठीक है, डोंट फील ऑफेंडेड, ठीक। अब क्या होता है, तो यहां पे क्या होता है, इसीलिए God chose Alauddin as a king because he had the qualities of Moses and Solomon. तो ये अब क्या दिख रहा है यहां पे कि डायरेक्ट यहां पे भी अगर देखोगे तो मॉस्क वगैरह जो कंस्ट्रक्ट किए गए रूलर्स के द्वारा, तो ये बताया जाता है कि वो रूलर्स भी क्या है, वो शेडो ऑफ गॉड है, ठीक। अब देखो क्या क्या कंस्ट्रक्ट किसने क्या किया, तो आगे अगर देखें तो जैसे जैसे नई डायनेस्टीज आते चले गई है, ठीक है, kings want to emphasize their moral rights to be the ruler. समझना इस चीज को बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि अब मान लो मैंने क्या किया, अभी एक रूलर था, रूलर ए जो रूल कर रहा था, अब इस रूलर ए को हरा दिया मैंने, ठीक है, रूलर ए को मैंने हरा दिया। अब रूलर ए को हराने के बाद में मैं यहां पे अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहूंगा, लेकिन लोग बोलेंगे आपको हम क्यों मान लें कि आप हमारे राजा हो, ठीक है, लोग बोलेंगे आपको हम क्यों माने कि आप हमारे राजा हो, क्या प्रूफ है, उस तरह से बातें करेंगे। तो अब क्या होता है, अब जब उस तरह से बातें करेंगे तो न्यू डायनेस्टीज जो होगी ना, न्यू डायनेस्टीज अपने आप को स्टैब्लिश करने के लिए क्या करेगी, अपने आप को जो, जो किंग जो है, तो king want to emphasize their moral right to be ruler. राजा ये चाहेगा कि लोग मुझे अपना रूलर की तरह समझें, लेकिन कैसे समझेंगे? सवाल यही आता ना कि राजा आप तो चाहेगा कि लोग मुझे रूलर की तरह माने, पूछें, सारी चीजें करें, लेकिन कैसे मानेंगे? तो राजा क्या करता था, kings used to construct temples, ठीक है, टेम्पल्स। अब जैसे इस्लामिक रूलर्स आए तो Islamic rulers used to construct mosque, ठीक है, वो मस्जिद बनवाते थे ताकि क्या हो कि लोगों को ऐसा लगे कि यार ये इंसान जो है ये इसे भगवान ने पहुंचाया तभी मंदिर मंदिर बनवा रहा है, ठीक है। मंदिर बनाने के पीछे का लॉजिक समझना, by constructing places of worship, ठीक है, by constructing places of worship provided rulers with the chance to proclaim their close relationship with God. अब मैं एक एग्जांपल देता हूं, उससे चीजें बहुत ज्यादा सिंप्लीफाइड हो जाएगी। मैं आपसे कहूंगा क्या, मैं आपसे कहूंगा कि गरीबों की सेवा करो, उसी में क्या है, धर्म का सार है, ठीक है, जिसको मदद की जरूरत है उसे मदद कर दो, उसी में धर्म का सार है। आपने मतलब किसी की मदद कर दी, किसी को जरूरत थी तो आपने क्या कर लिया, सारे तीर्थ घूम लिए। आप बोलोगे आप कौन होते हो सर बोलने वाले? और यही चीज अगर एक इंसान क्या रहता है, भगवा कपड़े पहना हुआ है, टीका वीका लगाया हुआ है, सारी चीजें माला है उसके पास में, और वो बोलता है तो आप उसकी बात मान लोगे, ठीक है। आप क्यों बोलोगे कि ये इंसान शायद इसके पास परम ज्ञान है, ठीक है, ये धार्मिक लग रहा है, ये अगर बात बोल रहा है तो इसकी बात में क्या है, दम है। आया ना समझ में? होगा नहीं होगा ऐसा खुद सोचो दो मिनट के लिए, होगा। तो वही चीज है कि अगर कोई राजा आया, राजा बोल रहा है कि मुझे भगवान ने पहुंचाया, मैं आपके ऊपर रूल करूंगा। मैंने बताया था कि राजा क्या कर रहे हैं, राजा अपने आप को इनकारनेशन ऑफ गॉड बता रहे हैं या फिर शेडो ऑफ गॉड बता रहे हैं, जैसे इस्लामिक रूलर्स आए थे। तो अब क्या होगा, वो बोलेंगे आप मान लोगे नहीं, लेकिन अब उसने क्या करा, सिस्टमेटिक वे में अगर बोला, कैसे है कि उसने जैसे ही अपना रूल स्टैब्लिश किया, उसने मंदिर बनवाए, मस्जिद बनवाए, और फिर क्या है वो मंदिर मस्जिद बनवाने के बाद में वो क्या करते हैं, by constructing these places of worship rulers were being provided with the chance to proclaim. अब रूलर्स ये प्रोक्लेम कर सकते हैं क्या कि मैं मंदिर बनवा रहा हूं, मुझे भगवान सपने में आए, या फिर कह सकते हो कि जब लोग देखेंगे कि यार इस इंसान ने इतना बड़ा मंदिर बनवाया है तो पक्की बात है कि भगवान का एक बहुत बड़ा भक्त है। और उस समय पे सोसाइटी क्या है, रिलीजियसली ड्रिवन थी, तो आप धर्म के हिसाब से आदमी को क्या कर सकते हो, ले ले जा सकते हो। वही चीज यहाँ पे हुई है, ठीक है, वही चीज यहाँ पे हुई है। तो इस कारण से क्या होता था कि टेम्पल्स वगैरह बहुत ज्यादा बनाए जाते थे, ठीक है। तो अब rulers also offered patronage to the learned and pious, ठीक है, and tried to transform their capital and cities into great cultural centers that brought fame to their rule and their realm, ठीक है। अब देखो क्या यहाँ पे एक दो शब्द है, पॉयस मतलब क्या होता है, पवित्र होता है, ठीक। अब समझो क्या चीज है, तो इस तरह से मंदिर वगैरह बनवा दिए, लेकिन मंदिर बनवाने के साथ साथ भी अब रूलर्स क्या करते थे, पैट्रोनेज देते थे लर्न एंड पायस लोगों को। लर्न एंड पायस मतलब क्या है, लर्न मतलब एक तरह से जिसको बहुत सारा ज्ञान हो, पायस मतलब जो पवित्र हो। तो आज भी आप देखो, देखो History क्या है, मैं एक चीज आपको बताता हूं, इंटरप्रिटेशन पकड़ना मेरा ये वाला, ठीक है। मैंने आज तक जितनी भी History पढ़ी तो एक चीज समझी है कि History में क्या होता है पता है, लोग बदल जाएंगे, ठीक है, टाइम पीरियड बदल जाएगा, जगह बदल जाएगी, लेकिन जो चीजों को करने का तरीका रहता है ना, वो जो थ्रेड की बात करता हूं मैं, वो थ्रेड हमेशा एक रहेगी, एक पैटर्न चलता रहता है। क्या होता है कि उस समय पे भी रूलर्स क्या करते थे, जो पवित्र लोग हैं, लर्न लोग हैं, तो उनको पैट्रोनेज दे देते थे, मतलब उनको अपने सानिध्य में ले आते थे, उनका खर्चा उठा लेते, अपने कोर्ट में रख लेते थे, बोलते थे कि आप आपका काम करो, आप क्या करते हो, आप गाना गाते हो बहुत अच्छा, आप हमारे कोर्ट में रह के गाना गाओ, आपके बीवी बच्चों सबको हम पाल लेंगे, ठीक है, आप आपका काम करो, आप पवित्र हैं, आपके पास ज्ञान है बहुत ज्यादा, तो आप आपके ज्ञान का इस्तेमाल क्या करो, हमारे कोर्ट में रह के करो, हम आपको आ, उस चीज के लिए पैसे देंगे या फिर हम आपका ध्यान रखेंगे, ऐसा, ठीक है। तो आज भी वही होता है, देखो History वो पैटर्न में चल रही है। आज भी आप क्या देखते हो कि पॉलिटिकल लीडर्स क्या करते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स जो रहते हैं तो वो किसके साथ, किसके पास जाके अपनी पॉलिटिकल रोटियां सेकते हैं, तो आपने देखा होगा किसी संत को, संत के मतलब मान लो प्रवचन चल रहे हैं तो वहां पे जाएंगे वो, ठीक है, ताकि क्या हो, क्योंकि लोग जो हैं, जो पवित्र इंसान है, लोग उसकी रिस्पेक्ट करेंगे, और यहीं पे अगर रूलर भी इनकी रिस्पेक्ट करने लगेगा तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, लोग भी रूलर की रिस्पेक्ट करने लगेंगे। आया ना खेल समझ में? वही चीज यहां पे की जाती थी कि rulers also offered patronage to the learned and pious, जो पढ़े लिखे लोग होते थे तो उनको पैट्रोनेज देने का काम करते थे पवित्र लोगों को, ताकि क्या हो, ताकि वो एक तो सपोर्ट गेन कर सके, दूसरी चीज क्या है कि जो मंदिर वगैरह बनाए उन्होंने, जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो वो सिर्फ खाली घर बना देने से घर थोड़ी ना बन जाएगा, उसके अंदर लोगों को रहना पड़ेगा। अब आपके पास मंदिर है, आपके पास ज्ञानी लोग हैं, ठीक है, तो आप क्या होगा, एक तरह से जनता जो है तो वो राजा की रिस्पेक्ट कर लेगी। तो अल्टीमेटली Building Temples, मॉस्क वगैरह जो सारी चीजें हो रही है तो वो अपने लिए सपोर्ट बेस बढ़ाने का तरीका है एक, ठीक है, सपोर्ट बेस बढ़ाने का तरीका है, ठीक। आया समझ में यहां तक? टॉपिक रिलेट करते चलना। आगे क्या देखो, मैं आपको एक एक लाइन लेके चल रहा हूं NCERT की, ठीक है। फिर क्या होता है, अब what is the rule of a just king. मैं अगर आपसे बोलूं कि ये किंग सही, एक जस्टिफाइड किंग कौन होगा, तो एक जस्टिफाइड किंग वो होगा would be an age of plenty, ठीक है। अब एज ऑफ प्लेंटी क्या है, देखो यहां पे हम सिर्फ शब्द शब्द लिखे, स्टेटमेंट नहीं है, तो शब्दों को स्टेटमेंट में बनाते हैं हम। क्या कि अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अच्छा राजा कौन होगा, तो अब आप बोलेंगे सबसे अच्छा राजा वो होगा जिसके राज्य में हर चीज की क्या होगी, प्लेंटी होगी। हर चीज का मतलब क्या होगा, भंडार होगा जिसके यहाँ पे हर चीज का भंडार इंद जैसे हम कहेंगे क्या कि राम राज्य आ जाए, राम राज्य आ जाए मतलब ये कहने का तरीका है कि जहां पे क्या हो जिसे जो चाहिए। राम राज्य की एक डेफिनेशन क्या है पता है कि जब किसान बारिश मांगे तब बारिश हो जाए, राम राज्य होगा। तो उस तरह से क्या होता है कि एक जस्ट किंग कौन होगा, एक ऐसा किंग जिसको सब रिस्पेक्ट कर सके। तो वो किंग मतलब एक जस्टिफाइड किंग होने के लिए आपको आपके साम्राज्य में हर चीज की प्लेंटी होना चाहिए। एज ऑफ प्लेंटी मतलब आपका समय, आपका रेन ऐसा रहे कि वहां पे हर चीज Available हो, ठीक है। तो अब देखो क्या होता है, तो रूलर्स क्या करते थे, हर चीज Available करवाने के लिए प्रयास करते थे। प्रयास कैसे करेंगे हर चीज के लिए, तो अब यहां पे पानी से जुड़ी हुई कहानी समझना आप, पानी की कहानी, ठीक है। पानी की कहानी क्या है कि देखो हर चीज की प्लेंटी कब होगी, जैसे हर चीज की प्लेंटी के लिए अगर देखेंगे पानी होगा तो पानी के साथ साथ में क्या किसान खेती करेगा, किसान खेती करेगा क्योंकि पहले एग्रीरियन सोसाइटी होती थी, सब कुछ क्या होता था, फसलों पर डिपेंडेंट होता था। तो किसान खेती करेगा, उसके पास फसल आएगी, फसल आएगी, उसके पास पैसा रहेगा, वो खुश रहेगा, तो वो समझेगा कि हाँ हर चीज है, ठीक है, plenty of things are available to us. वो इस तरह से सोचेगा। अब जब वो इस तरह से सोचेगा तो राजा को समझ में आ गया क्या कि बस इसे पानी दे दो। इसीलिए क्या है, therefore rulers constructed various water sources. और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए रूलर्स ने क्या करना स्टार्ट किया, वाटर सोर्सेस कंस्ट्रक्ट करवाना स्टार्ट किया। आया ना समझ में, वाटर सोर्सेस कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट किया। क्लियर है, इस चीज को ध्यान रखना। इसीलिए क्या होता है कि आप देखोगे History में ये जो टॉपिक है आपका building temples, mosque, temple mosque और Tanks, Tanks पे भी ध्यान दिया गया कि भैया पानी की व्यवस्था की जाए लोगों की। क्यों, पानी रहेगी, मतलब पानी रहेगा उनके पास में तो वो क्या कर सकते हैं, मतलब अपने आप को ऐसे समझेंगे कि हाँ सब कुछ है, सब कुछ है, तो तब वो क्या बोलेंगे कि rule of a just king is there, ठीक है, एक जस्टिफाइड, एक ऐसा राजा राज कर रहा है जो सही है। तो उस तरह से क्या होता है, बहुत सारे रूलर्स जितने भी आए, तो जैसे देखोगे आप सुल्तान इल्तुतमिश, ठीक है, won universal respect for constructing large reservoir just outside Delhi एक कोना, ठीक है, it was called Hauz e Sultani, ठीक है, किंग्स रिजर्वायर जिसे कहा गया, किंग्स रिजर्वायर मतलब राजा का रिजर्वायर। तो हौज ए सुल्तानी आप देखोगे दिल्ली में, ठीक है, हौज ए सुल्तानी ये जो है यहाँ पे, ठीक, जैसे अगर मैप पे देखोगे आप तो ये आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे। और एक चीज बता दे रहा हूं, ये जो सारे चैप्टर से आपको रिलेट करते चलना है, जैसे अभी मैं आपको बार बार चैप्टर टू चैप्टर थ्री से रिलेट करवा रहा हूं ना चीजें, तो वैसे ही आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। अभी आगे चैप्टर फोर से भी रिलेट करेंगे हम, और यही चीज आप आगे चैप्टर फाइव सिक्स सेवन एट nine ten सब में पढ़ोगे, ठीक है। तो रिलेट करते चलना मेरा मेन पर्सपेक्टिव ये है बस, ठीक है। तो अब देखो क्या है कि इल्तुतमिश जो थे, सुल्तान इल्तुतमिश, ठीक है, अर्ली टर्किश रूलर में किसके बाद में, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इल्तुतमिश आया रूल पे। तो इल्तुतमिश ने क्या किया, इल्तुतमिश ने हौज ए सुल्तानी बनवाया, ठीक है। हौज ए सुल्तानी जैसे आप ये देखोगे यहाँ पे, ये कुतुब मीनार के पास में ही है, ठीक है, हौज ए सुल्तानी। तो एक रिजर्वायर बनवाया ताकि क्या हो कि लोग उसकी रिस्पेक्ट करें, लोगों को लगे कि हाँ is a just king, fine, ये हो गया। अब यहाँ पे जैसे और भी हौज ए खास है, अब हौज ए खास किसने बनवाया था, ये आपका क्या हो जाएगा, होमवर्क हो जाएगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। क्यों, क्योंकि मैं पिछले चैप्टर में बता चुका हूं आपको, पिछले इन द सेंस दिल्ली सल्तनत वाले चैप्टर में बता चुका हूं। फाइन। अब क्या होता था, तो rulers often constructed tanks and reservoirs. तो रूलर्स क्या करते थे, इसी तरह से पानी की व्यवस्था करते थे। तो पानी की व्यवस्था के लिए क्या करते थे, बहुत सारे Tanks और रिजर्वायर्स बनाते थे। बहुत सारी जैसे स्टेप वेल वगैरह होते थे। स्टेप वेल वगैरह मतलब क्या होता है कि बावड़ी जो सुना है ना आपने कि कुआं, एक तो कुआं होता है नॉर्मल कुआं अपना ये, ठीक है, एक स्टेप वेल क्या होता है, तो सीढ़ियां उतर के जाओ अंदर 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 नीचे वहां पानी होता था। तो इस तरह से स्टेप वेल वगैरह सारी चीजें भी रूलर्स बनवाते थे, ठीक है। छोटे भी होते थे ये Tanks होते थे, रिजर्वायर्स, ये बड़े भी होते थे इसी तरह से। और अधिकतर क्या होता था कि जो हम देख रहे हैं टेम्पल्स मॉस्क, तो इससे जोड़ के देखना तो अधिकतर टेम्पल्स मॉस्क के पास में Tanks बनवाए जाते थे, ताकि क्या लगे जो आदमी वर्शिप के लिए जा रहा है तो उसे ये देख के लगे कि हाँ यार पानी है, तो यहाँ पे क्या हर चीज की अवेलेबिलिटी है। तो जोड़ा जाता था इन चीजों को आपस में। इस चीज का बड़ा शौक चढ़ा, खूब Tanks बनवाए, ठीक है, रूलर्स ने। तो they were the part of temple, mosque और गुरुद्वारा। तो जैसे आप देखोगे हर जगह मंदिरों में देखने को मिल जाएंगे, मॉस्क में। तो आप जामी मस्जिद देखोगे अगर दिल्ली में, तो वहां पे भी क्या आपको बीच में एक टैंक देखने को मिलेगा, ठीक है। जामी मस्जिद किसने बनवाया था, ये आपका होमवर्क हो गया कमेंट सेक्शन में। कुछ मेहनत आप भी करो जरा, इसी बहाने रिवीजन होगा आपका। फिर जैसे आप गुरुद्वारा देखोगे तो अमृतसर में गुरुद्वारा जो है गोल्डन टेम्पल, वहां पे भी आपको रिजर्वायर देखने को मिल जाएगा। तो हर जगह क्या हो रहा है इस तरह से टेम्पल मॉस्क जहां बन रहे तो Tanks वगैरह ये सारी चीजें भी बनाई जा रही हैं, ठीक है। आगे देखो क्या है, अब आगे अगर देखते हैं हम तो हमारा टॉपिक जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। मैं इतना फ्लो में आगे मुझे लग रहा है कि पढ़ाते ही जाना है, पढ़ाते ही जाना है। तो I hope आप रिलेट कर पाओ कि किस तरह से बिल्डिंग्स, मतलब building temples, mosque and tanks, जब ये सारी चीजें बनाई जाती हैं तो उसका कितना सिग्निफिकेंस था, क्या सोच के बनाई जाती थी, ठीक। अब देखो एक बार चैप्टर हम पूरा यहां तक ले आते हैं इस पॉइंट तक, फिर इसके आगे की टॉपिक जो है तो वो फिर रिलेट करते चलना आप। हमने देखा अलग अलग स्टाइल, तो स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन क्या था वो समझ में आया आपको। फिर हमने ये भी देखा कि जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन का स्टाइल था वो क्या था, द्रविडियन नगरम, उसके साथ साथ मैंने आपको दो एग्जाम्पल के थ्रू और चीजें क्लियर कर दी, ठीक है। अब हमने देखा कि क्यों टेम्पल्स, मॉस्क, Tanks बनाए जाते थे, क्या आइडिया रहता था, किसने क्या बनवाया, कुछ फैक्चुअल डिटेल्स, वो सारी चीजें। अब मैंने आपको जो स्टार्टिंग में बताया था कि टेम्पल्स क्या बताते हैं, राजा की पावर को शो करते थे, तो उन टेम्पल्स के ऊपर अटैक भी होंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक यही है कि why temples were being attacked, temple पे क्यों अटैक किया जाता था, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। I hope चीजें यहां तक क्लियर है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज इसी तरह से सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.